2024 का सबसे controversial phone OnePlus Nord CE4 Lite रहने वाला है because of one simple reason कि इसमें स्नैपड्रैगन 695 का यूज किया है, जो भाई अब तीन साल पुराना प्रोसेसर हो गया है एंड 12 से तेरह हजार के फोन्स में मिलता है, लेकिन ये आया है अंडर बीस हजार के टैग के साथ। लेकिन भाई फिर भी मुझे लगता है कि ये one of the best selling OnePlus phones हो सकता है। बताता हूँ क्यों। Reason number one, charging and battery. अब देखो इस सेगमेंट में मतलब अंडर बीस हजार वाले मार्केट में मोस्टली लोग प्रेफर करते हैं कि भाई लंबी चलनी चाहिए उनके फोन की बैटरी। तो भाई इसमें पांच हजार पांच सौ एम एच की बैटरी तो दी ही है, लेकिन साथ ही में जो प्रोसेसर है भाई सारा का सारा जो गेम है ना वो 695 पर आकर अटकता है। लेकिन यहाँ पर प्लस पॉइंट बन जाता है स्नैपड्रैगन 695, क्योंकि भाई प्रोसेसर अंडर पावर्ड है और पांच हजार पांच सौ एम एच की एक्स्ट्रा बैटरी है, यूजुअली 5000 की देखने को मिलती है, तो बैटरी बैकअप आपको इसमें भर भर के मिलेगा। एंड यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बड़ी बैटरी का यूज नहीं किया गया है, 80 वॉट का सुपर वूक चार्जर भी मिलता है, तो फोन तेजी से चार्ज होने वाला है। 52 मिनट्स क्लेम किया है वन प्लस ने, लेकिन 10-15 मिनट आप एक्स्ट्रा उसमें जोड़ लो। बट स्टिल इन सब कंसिडरेशन के चलते हम ये चीज तो बोल सकते हैं कि भाई बैटरी और चार्जिंग के मामले में तो 20,000 के अंदर ये काफी अच्छी डील रहने वाली है। And not just battery and charging, यहाँ पर एक एडिशनल फीचर है चार्जिंग का ही, जो कि है रिवर्स चार्जिंग। हाँ 5 वॉट की है सिर्फ, लेकिन भाई रिवर्स चार्जिंग वाला फीचर भाई इस बजट सेगमेंट में कम ही मुश्किल ही देखने को मिलता है। Now reason number 2, display जो है यहाँ पर एमोलेड पैनल का यूज किया गया है 120 हर्ट्ज वाला विद 6.67 इंच का स्क्रीन, जो वैसे देखा जाए तो Nord C3 Lite इसका पुराना वाला जो वर्जन था उसके कंपैरिजन में LCD to AMOLED एक बड़ा अपग्रेड है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ब्राइटनेस के मामले में काफी इंप्रेसिव है, because not just Nord CE3 Lite लेकिन साथ ही साथ nord 3 जो एक्चुअल में इसका असली तगड़ा कॉम्पिटिटर है, सिमिलर प्राइसेस पे मिल रहे हैं दोनों ही फोन्स, उससे भी ज्यादा ब्राइट है ये। ऑलमोस्ट 200 निट्स का फर्क आपको देखने को मिलता है एंड व्यूइंग एंगल्स भी काफी अच्छे हैं इस फोन के। लेकिन भाई इतनी ब्राइटनेस होने के बावजूद इसमें HDR10 plus नहीं मिलता आपको, उसके लिए भाई लाइट सीरीज में फिलहाल कोई जगह नहीं है, तो nord 3 में वो आपको मिलेगा। अब रीजन नंबर 3 ये इतना क्यों बिकेगा है, इसकी ऑडियो क्वालिटी टेस्ट भी करवा देता हूं आपको। तो वही यहाँ पर स्टीरियो सेटअप तो दे ही रखा है, लेकिन ओवरऑल मेरे एक्सपीरियंस में दोनों ही Nord CE3 Lite and even Nord 3 के कंपैरिजन में जो यहाँ पर ऑडियो आउटपुट था वो थोड़ा ज्यादा फुल साउंड कर रहा था, थोड़ा ज्यादा वाइड साउंड कर रहा था, बेस काफी अच्छा सुनाई दे रहा था इस फोन में। एंड इवन nord 3 से अगर आप इसको कंपेयर करोगे तो जो इसके ऊपर वाला स्पीकर है ना, खास करके ये थोड़ा ज्यादा लाउड है और इसमें बेस का इफेक्ट आपको थोड़ा सा बेटर सुनाई देता है। और ये जो थोड़ा लाउड की मैं बात कर रहा हूँ, इसका जो वॉल्यूम है आप 300% परसेंट तक इंक्रीज कर सकते हो जो आपको दिखाता है ये अंदर से। बट then again मेरे हिसाब से तो वही ये मार्केटिंग हाइप्स होती है बट रियल लाइफ में भी भाई इट इज़ इनफ लाउड मजा आएगा आपको। वैसे नॉट जस्ट ऑडियो कंजम्पशन पर overall as a multimedia device normal light weight task अगर आपके रहने वाले हैं कि व्हाट्सएप यूज करना है, थोड़े बहुत मूवीज देख लिए, गाने वाने सुन लिए, तो display, speakers, charging, battery life वो सब आपको इसमें अच्छा मिल जाता है। इन तीन रीजंस के वजह से मेरे को मेनली लग रहा है कि ये होने वाला है इंडिया का 2024 का one of the best selling OnePlus phones. <laughs> लेकिन भाई इससे पहले आप बोल दो कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड है, कुछ ऐसी चीजें भी बता देता हूँ जो इसके बारे में मेरे को इतनी खास नहीं लगी और उन चीजों पर काम किया जा सकता था। सबसे पहली चीज जो मेरे को इतनी खास नहीं लगी वो था इस पर टाइपिंग एक्सपीरियंस जो है यार भाई Nord C3 Lite में तो मेरे को बिल्कुल ही नहीं पसंद था। इसमें हल्का सा अपग्रेड आया है लेकिन स्टिल बॉडी में काफी वाइब्रेशंस फील होती हैं, इतना ज्यादा कंट्रोल नहीं है इसके वाइब्रेशन मोटर में, तो वो जो एक मस्त मजा आता है ना, आप टाइप कर रहे हो तो टेक्स्ट बढ़िया वाइब्रेशन आ रही होती है, वो चीज आपको इसमें देखने को नहीं मिलती। दूसरा रीजन है स्नैपड्रैगन 695 का यूजेज जो है यहाँ पे परफॉर्मेंस एंड गेमिंग पर आके सारी बात अटकती है। एंड भाई उस मामले में कुछ नहीं किया जा सकता है इसका, क्योंकि वीडियो एडिटिंग जैसे टास्क या फिर आपको गेमिंग करनी है हायर एफपीएस पे, वो इतना कुछ खास एक्सपीरियंस नहीं दे पाएगा। या आपको छोटे मोटे गेम्स, कैजुअल गेमिंग करनी है, ऐसा नहीं है कि bgmi नहीं चला पाएगा, पर ओकेश एक्सपीरियंस रहेगा, मैक्स आउट नहीं कर पाओगे आप फ्रेम रेट्स। एंड ये एक मामला है जिसमें बहुत भयंकर लीड ले लेता है इसका successor, not exactly the successor but Nord 3 करके जो फोन आया था इससे पहले, उसका जो प्रोसेसर है it has Dimensity 9000 and it kills the competition in the OnePlus lineup, at least gaming, video editing and all the performance related task में। तो खैर ये थे कुछ रीजंस जिनकी वजह से मेरे को लगता है कि भाई ये फोन बहुत बिकेगा, लेकिन साथ ही में कुछ ऐसे कॉम्प्रोमाइजेस भी इसमें आपको देखने को मिलते हैं जिसके चलते भाई आपने देखा ही होगा वन प्लस को काफी हेट देखने को मिल रहा है। अब देखो जो यहाँ पर 80 वॉट की चार्जिंग दी है, 5500 एम एच की बैटरी भी दी है साथ में, तो कहीं ना कहीं पे तो इनको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, क्योंकि भाई कॉस्ट भी ज्यादा नहीं बढ़ा सकते इस फोन के लाइनअप की, लेकिन साथ ही में नए फीचर्स भी देने हैं। तो इसके चलते जो स्नैपड्रैगन 695 का भयंकर यूज देखने को मिला हमें इसमें तीन साल पुराने प्रोसेसर का, वो इसी के चलते हो सकता है कि भाई बेटर फीचर्स भी देने हैं लेकिन कॉस्ट का भी ख्याल रखना है। बट खैर अब इस फोन को अगर आप खरीदने का सोच रहे हो तो डिजाइन वाइज भाई अच्छा लुक है, बॉक्सी सा फिनिश है इसका। इवन जो ये सिल्वर वाले वेरिएंट का पीछे का लुक है ना, लगता तो क्लासी है, पर भाई इस पे है ना बहुत सारे फिंगरप्रिंट्स आ जाते हैं जो कि मेरे को पर्सनली पसंद नहीं, तो फिर मेरे को केस ही लगाना पड़ता है। कैमरास जो है यहाँ पर डेफिनेटली एक इंक्रीमेंटल अपग्रेड है। अगर आप फोटोज की बात करो Nord CE3 Lite के कंपैरिजन में डेफिनेटली आपको skin tones and even background के कलर टोन्स में आपको काफी अच्छा एक अपग्रेड देखने को मिलता है। इवन वीडियोस के मामले में भी Nord CE3 Lite से ही एक बेटर फोन निकल कर आता है, लेकिन भाई वीडियोस के मामले में इतना कुछ खास अपग्रेड नहीं है।
सेम टू सेम डिट्टो जैसा 695 कि भाई वन प्लस का जो ऑप्टिमाइजेशन है उसमें आपको फ्रंट और रेयर दोनों में 1080p 30 FPS ही मिलता है भाई सिर्फ। और यहीं पर जो इसका मेन कॉम्पिटिशन है nord 3, वो भाई लीड ले जाता है क्योंकि वहां पे आपको 4K क्वालिटी में शूट करने का ऑप्शन मिलता है, फ्रंट कैमरा में स्टेबलाइजेशन भी है एंड साथ ही में आप बैकग्राउंड ब्लर बोके वाली वीडियो शूट कर सकते हो। लेकिन ये nord 3 से लीड लेता है इस मामले में कि भाई आपको यहाँ पर हेडफोन जैक देखने को मिलता है, बहुत लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट फीचर रहता है। And apart from it if you are someone जिसको भाई स्टोरेज की कमी होते रहती है, फोटोज बहुत ज्यादा खींचते हो, वीडियोस बहुत ज्यादा बनाते हो, तो nord 3 में आपको स्टोरेज एक्सपैंड करने का ऑप्शन नहीं मिलता। 128 ले लिया तो वही रहेगा, 256 ले लिया तो वही रहेगा। लेकिन भाई nord ce4 lite में ये चीज है कि आप स्टोरेज को अपनी पूरी एक्सपैंड कर सकते हो एंड उस मामले में डेफिनेटली लीड ले जाता है। बाकी इनका पूरा डिटेल्ड कंपैरिजन आपने पूरा बी रोल्स में देख ही लिया। अगर आपको उसका पूरा वीडियो देखना है तो ऊपर आई बटन में मैं दे दूंगा। ऑल्सो काफी सारे लोगों का मेन कंसर्न ये है कि भाई वन प्लस के फोन्स में भी प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स आने लग गए। इसमें यहाँ पर आप देखोगे ये जो एडिशनल ऐप्स हैं, अब मान लो लिंक्डइन, Facebook, ये सब तो मेरे काम की ऐप है, पर मे बी कुछ लोगों के काम की ऐप ना हो। पर ये जो एडिशनल गेम्स वगैरह दे रखे हैं ना इसमें, उसने भाई काफी ट्रिकी सिचुएशन में डाल दिया है वन प्लस को, क्योंकि भाई सारे लोग यही बात कर रहे हैं कि यार वन प्लस के फोन्स तो क्लीन एक्सपीरियंस के लिए जाने जाते थे, तो क्या सीन है, काफी सारे लोग कंफ्यूज हो गए थे। बट हाँ, अच्छी चीज ये है कि इन सारे ऐप्स को अनइंस्टॉल कर सकते हो, बट स्टिल भाई वन प्लस ब्लोटवेयर फ्री। बाकी आपके हिसाब से भाई क्या ये एक अच्छा फोन, अच्छा पिक रह सकता है इन रीजंस की वजह से जो मैंने बताया आपको, मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस पूरा and battery charging with of course the compromises that you will have to make. कैसा लगा आपको overall OnePlus Nord CE4, मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ और मैं आप लोगों को मिलता हूँ नीचे कमेंट्स में।
Tonight. Got me. Got me.